Very good evening dear students, welcome to adda247। This is your mentor Saurabh Singh. I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं और आप सभी की प्रिपरेशन ज़बरदस्त चल रही है। लेकिन एक कन्फ्यूज़न कई बार स्टूडेंट के मन में हुआ करता है कि सर बहुत ऐसे फ्रेशर स्टूडेंट्स आते हैं और पूछते हैं कि सर सिलेबस क्या है, क्या मैं जो IBPS PO का सिलेबस पढ़ रहा हूँ क्या ये SBI PO के लिए भी कॉमन होगा, क्या मैं जो RRB clerk की तैयारी कर रहा हूँ तो क्या ये RRB PO या फिर IBPS PO या SBI PO के लिए भी सेम होगा क्या? तो आज इस पूरे सेशन में हम इस बारे में चर्चा करेंगे कि आखिर बैंक एग्जामिनेशन के लिए सिलेबस क्या है। क्या ये जो लिस्टेड यहाँ पर जो बैंक के नाम रखे गए हैं, जैसे कि SBI PO बताया जा रहा है, यहाँ पर SBI clerk लिखा हुआ है, IBPS PO, IBPS clerk, RRB PO, RRB clerk, RBI grade B, RBI assistant, क्या इन तमाम एग्जामिनेशंस के लिए सिलेबस कॉमन है या फिर डिफरेंट है? आज के इस पूरे सेशन में इसी बात पर चर्चा करने वाले हैं हम लोग। एक एक करके हम आपसे डिस्कस कर लेते हैं कि आखिर सिलेबस है क्या। तो भाई <clears throat> अलग अलग बैंक एग्जामिनेशन, ना ही सिर्फ बैंक बल्कि इंश्योरेंस के एग्जामिनेशन में भी सिलेबस कॉमन होता है। सबसे पहले ही आपके उस दुविधा को मैं साफ कर दूं कि भाई जितने भी बैंक या इंश्योरेंस के आप नाम जानते हैं या जिक्र देखते हैं, चाहे वो LIC हो या फिर आपके सामने IBPS PO या फिर IBPS clerk या फिर IBPS के अंतर्गत होने वाली कोई भी परीक्षा हो, या फिर वो SBI के अंतर्गत होने वाली कोई परीक्षा हो, या RBI Grade B हो। RBI Grade B, RBI के अंदर दो तीन एग्जामिनेशन हुआ करते हैं, जैसे कि RBI Grade B है जो ऑफिसर लेवल एग्जामिनेशन है, RBI assistant है और फिर RBI attendant है। उसमें से RBI Grade B का जो फेज़ 2 है वो थोड़ा डिफरेंट है, बाकी सब सेम है। सेबी है, नाबार्ड है, इसमें भी फेज़ 2 जो होता है थोड़ा डिफरेंट होता है, बाकी सबसे कॉमन हुआ करता है। तो मतलब मोटा मोटी तौर पे आप एक बात अपने दिमाग में सेट कर सकते हैं कि जितने बैंक के एग्जामिनेशन हैं उनके प्रीलिम्स और मेंस अमूमन लगभग जो हमारे बैंक और इंश्योरेंस एग्जामिनेशन है उन सबके सिलेबस सेम है। मतलब कम से कम ये जो 6 मेजर एग्जामिनेशंस होते हैं उसमें कभी भी कंफ्यूजन मत रखिएगा आप लोग। जैसे कि SBI PO and clerk, बिल्कुल सिलेबस 100% सेम है, यहाँ पर कुछ भी डिफरेंट नहीं है। जो भी डिफरेंसेस क्रिएट होते हैं वो थोड़ा सा लेवल ऑफ क्वेश्चंस को लेके होते हैं, ठीक है ना। कहीं पे किसी चैप्टर की इंपॉर्टेंस क्लर्क में नहीं मिलती है लेकिन PO में मिल रही है इंपॉर्टेंस, इसकी बातें होंगी। बाकी इस पूरे सेशन में हम ना पूरे डिटेल सिलेबस भी डिस्कस करेंगे, रीजनिंग का क्या प्रॉपर सिलेबस है, या क्वांट्स का क्या सिलेबस है, या फिर इंग्लिश का क्या सिलेबस है और जी का क्या सिलेबस है। सो SBI PO and clerk, या फिर हम यूँ कहें कि IBPS PO हो या फिर IBPS clerk हो, RRB का PO हो या फिर क्लर्क एग्जामिनेशन हो, ये 6 मेजर एग्जामिनेशन हुआ करती है हमारे देश में हर साल बैंक एग्जामिनेशन के एस्पिरेंट के लिए। ये 6 मेजर एग्जामिनेशन, उनके अलावा भी बैंक और इंश्योरेंस के तमाम परीक्षाएं अलग अलग स्तर पर हुआ करती हैं, लेकिन सबका सिलेबस बिल्कुल सेम है। जैसे कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, उसका भी सिलेबस जो है बिल्कुल यही है, मैं अभी से बोल दे रहा हूँ क्लियरली आपको। लेकिन फिलहाल हम रेफरेंस में इन 6 परीक्षाओं को लेके चलेंगे और आपको हम हर एक इन 6 के 6 परीक्षाओं में ऑफ कोर्स कई बार पैटर्न में थोड़ा डिफरेंसेस होता है, मतलब pattern in the sense phase में डिफरेंसेस होता है। नॉर्मली हमारे पास RRB PO and clerk का जो फेज 1 हुआ करता है उसमें सिर्फ मैथ्स और रीजनिंग पूछा करते हैं, बल्कि फेज 2 बिल्कुल सेम लगभग उस टाइप से ही है, सब्जेक्ट वही सारे के सारे पूछे जाते हैं। ठीक है, हम एक एक करके यहाँ पर पूरे सिलेबस पे नज़र डालते हैं। जैसे कि अगर हम एक बार आगे बढ़ने से पहले आपको यही बता दें कि हमारे पास क्या क्या सब्जेक्ट हैं जो हमें यहाँ देखने को मिला करते हैं। तो नॉर्मली हमारे बैंक की जो एग्जामिनेशन होती हैं, प्रीलिम्स के जो एग्जाम हुआ करते हैं, प्रीलिम्स, इस प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में क्वांट्स that means की मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश देखने को मिलता है। इंग्लिश आरआरबी के एग्जामिनेशन में आपको इंग्लिश प्रीलिम्स में देखने नहीं मिलता है, चाहे वो RRB PO हो या फिर RRB Clerk हो। बाकी तमाम एग्जामिनेशन में प्रीलिम्स में आपको ये 3 सब्जेक्ट देखने को मिला करते हैं। कई बार मतलब नॉर्मली 35, 35 और 30 के रेस्पेक्ट में, मतलब 35 नंबर, 35 नंबर और 30 नंबर। ठीक है, अगर मेंस की एग्जामिनेशन की बात करें तो मेंस में नॉर्मली हमारे पास क्या क्या सिलेबस हुआ करता है, तो यही क्वांट्स वहाँ मेंस में मिल जाएगा आपको, यही रीजनिंग मिला करेगा आपको मेंस में भी, और ये इंग्लिश भी मिला करेगा मेंस में। साथ में यहाँ पर एक general awareness, you can say banking awareness and current affairs के एक सिलेबस को आप एड ऑन के तौर पर देख पाते हैं। आरआरबी के एग्जामिनेशन में कंप्यूटर एज ए सब्जेक्ट भी आपको मेंस के एग्जामिनेशन देखा करते हैं आप लोग। अब हम बारी बारी से इस सिलेबस को, मतलब कि जो सब्जेक्ट आपका है क्वांट्स या फिर रीजनिंग या फिर इंग्लिश या फिर जीए, इन तमाम सिलेबस को एक बार प्रीलिम्स और मेंस दोनों के मद्देनजर ऑब्जर्व करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रीजनिंग की। रीजनिंग में हमारे पास ये सिलेबस है, आप बहुत सारे चैप्टर प्रीलिम्स और मेंस के कॉमन देखेंगे, बस लेवल ऑफ क्वेश्चन का फर्क हुआ करता है। आप तमाम बच्चों से जो कि फ्रेशर हैं खास तौर पे, जिनका अभी बहुत बहुत नया नया शुरुआत हुआ है प्रिपरेशन में, या फिर वो 2023 के बैंक एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं, अभी से वो अलर्ट हैं कि मुझे यार मेरा ग्रेजुएशन हो चुका है, मुझे 2023 में के लिए तैयारी करनी है, तो उन सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है बहुत ध्यान से समझिएगा सिलेबस किस तरीके से होता है। ये रीजनिंग का सिलेबस है प्री प्लस मेंस, और ये तमाम बैंक एग्जाम के लिए है, चाहे वो एसबीआई हो पीओ क्लर्क, या फिर वो आईबीपीएस हो पीओ क्लर्क, या फिर वो आरआरबी हो पीओ क्लर्क, इन तमाम परीक्षाओं के लिए पूरा सिलेबस मैं बता रहा हूं आपको। ये जो आपको इस साइड का लेफ्ट साइड जो बॉक्स दिख रहा है ये है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। मतलब प्रीलिम्स में आपके रीजनिंग से सिर्फ ये 8 से 9 चैप्टर आपको देखने को मिला करता है। उसमें से भी हम इन पहले 6 चैप्टर को हम बोला करते हैं मिसलेनियस सेगमेंट। That means कि इस मिसलेनियस सेगमेंट का जो परसेंटेज होता है जिस परसेंटेज में सवाल पूछा करते हैं वो लोग, वो लगभग 35 से 40% हुआ करता है। मतलब इधर से आप 40% मान सकते हैं इसको। आप 40% जो मार्क्स होते हैं या 40% जो क्वेश्चंस होते हैं वो इस 6 चैप्टर से होते हैं। बाकी ये जो 2 चैप्टर आपको दिख रहे हैं पजल्स एंड सिटिंग अरेंजमेंट, ये 2 चैप्टर आपके लगभग 60% मार्क्स कैरी कर रहे होते हैं आउट ऑफ 100, या फिर कह सकते हैं मान लो यहाँ पे थोड़ी बहुत 55% हुआ तो ये 45% हो जाएगा, कुछ इस तरीके से। मतलब जो आपका पलड़ा भारी होता है प्रीलिम्स में वो पजल्स एंड सिटिंग अरेंजमेंट का हुआ करता है। आउट ऑफ 100 क्वेश्चन देखा जाए, अगर मान लो एग्जाम्पल ले रहे हैं, मान लो 35 क्वेश्चन अगर होते हैं प्रीलिम्स में तो वहाँ पे 20 प्लस क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने मिलते हैं, बाकी 15 क्वेश्चन आपको इस साइड से। अगर हम RRB PO या क्लर्क की बात करें तो वहाँ तो 22 से 23 क्वेश्चन आपको इधर से मिलते हैं, तो 17 से 18 क्वेश्चन इधर से मिलते हैं। ये कॉम्बिनेशन हुआ करता है प्रीलिम्स में। जब हम मेंस की तरफ नजर डालते हैं तो हमारे पास ये सारे चैप्टर्स कॉमन होते हैं, आप देख पा रहे होंगे। ये 9 चैप्टर जो हमने प्रीलिम्स में रखे हुए हैं, ये चैप्टर जो आपको दिख रहा है रैंकिंग एंड अल्फाबेट टेस्ट, ये इक्का दुक्का टाइम आपको किसी किसी प्रीलिम्स परीक्षाओं में दिख जाया करता है। यहाँ पर हमारे पास इन चैप्टर्स को तुम देख ही रहे हैं, साथ में 3 चैप्टर एड ऑन के तौर पे आप यहाँ देख पाते हैं, और वो है data sufficiency, machine input and साथ में लॉजिकल रीजनिंग। ये 3 चैप्टर ऐसे हैं जो मेंस में प्योर मेंस का टॉपिक माना जाता है। मतलब जो डेटा सफिशिएंसी है इसमें कोई ये अलग से टॉपिक नहीं होता एक्चुअली में, ये इन्हीं चैप्टर्स में से आपको कुछ कुछ सवाल निकाल के रख लेंगे छोटे छोटे और पूछेंगे आपसे कि बताइए कौन कौन सा डेटा इसमें सफिशिएंट होगा सवाल को आंसर करने के लिए। वो क्लू दे देंगे नीचे में ऑप्शन के तौर पे और फिर आपको आंसर करना होता है। हाँ, ये दोनों चैप्टर आपके लिए थोड़ा सा अलग से बिल्कुल नया होगा आपके लिए, बिल्कुल ही नया, बिल्कुल फ्रेश आप मशीन इनपुट पढ़ेंगे और बिल्कुल फ्रेश आप लॉजिकल रीजनिंग पढ़ेंगे। तो ये है आपका मेन्स का सिलेबस। बाकी इन सभी चैप्टर में जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं alphanumeric series, coding, decoding, inequalities, syllogism, blood relation, direction, distance, puzzle, sitting element, इस तमाम सिलेबस को आप यहाँ भी देखते हैं। बस सवाल का लेवल जो होगा वो यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ा हुआ रहेगा। एग्जाम्पल के तौर पे हम सिटिंग एलिमेंट और पजल की बात कर लेते हैं। यहाँ भी सिटिंग एलिमेंट और पजल आपको नजर आ रहा है। यहाँ पे मोस्टली जो प्रीलिम्स की एग्जामिनेशन हुआ करते हैं यहाँ पर विदाउट वेरिएबल क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, या फिर अगर 4 से 5 सवाल पूछा गया हो तो कहीं पर इक्का दुक्का आपको वेरिएबल दिख जाया करता है कई बार। लेकिन नॉर्मली अगर मेंस की बात करें हम तो यहाँ पे विदाउट वेरिएबल क्वेश्चन एक्सपेक्ट करना थोड़ा मुश्किल है, चाहे वो किसी भी क्लर्क लेवल का ही मेंस एग्जामिनेशन क्यों ना हो। मतलब यहाँ पे आपको मोस्टली पूरा पूरा वेरिएबल बेस्ड और थोड़ा सा इनोवेशन, थोड़ा कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलेगा, और ये डिमांड होता है मेंस एग्जामिनेशन का। सिमिलरली मान लो एग्जाम्पल आपको लेते हैं सिलोलिज्म चैप्टर का। सिलोलिज्म में नॉर्मली हमारे पास लॉजिकली फॉलोज वाले सवालों को, नॉर्मल सवालों को हम प्रीलिम्स में देखा करते हैं, जबकि मेंस में हम इसी का रिवर्स सिलोलिज्म या फिर कोडेड सिलोलिज्म या फिर न्यू पैटर्न सिलोलिज्म देखा करते हैं, या फिर डेफिनेटली डज not follow देखा करते हैं। तो बस अगर कोई प्रिपरेशन कर रहा है, शुरुआत किया अभी, तो उनसे मैं क्लियरली कह दूं कि भाई आपको सबसे पहले इस सेगमेंट पे फोकस नहीं करना। जितना बेहतरीन आपका फाउंडेशन होगा उतना ही बेहतरीन आप यहाँ पे कर रहे होंगे। तो आप इनिशियली ये मान के चलिएगा कि आपको सिर्फ ये 6-8 चैप्टर जो आपके पास दिख रहे हैं, इन 8 चैप्टर में बहुत बेहतरीन होना है। अगर आप यहाँ पे आपके फाउंडेशन बहुत बेहतरीन है, बहुत अच्छा आपका कमांड यहाँ बना हुआ है, तो आप यहाँ से इस साइड मेन्स के सिलेबस में बहुत ईजिली ट्रांजिट कर पाएंगे, सब कुछ बहुत अच्छे समझ पाएंगे।
आगे बढ़ते हैं। अब इसी के बाद हम आपके पास लेके चलते हैं आपको, और ये मैं सारी बातें जो कह रहा हूँ ये सिर्फ किसी एक परीक्षा के लिए नहीं है। अगर आप किसी भी बैंक या इंश्योरेंस के किसी भी एग्जाम को टारगेट लेके चल रहे हैं, ऑफकोर्स आप एक किसी एग्जाम को टारगेट नहीं लेके चल रहे होते हैं। आप अगर बैंक की तैयारी करें तो आप सारे एग्जाम दे रहे होते हैं। तो कभी भी दिमाग में ना ये सूडो कॉन्सेप्ट लेके मत आइए कि आपका सर IBPS PO के लिए क्या सिलेबस है या फिर RRB PO के लिए क्या सिलेबस है या IBPS clerk के लिए क्या सिलेबस है। बिल्कुल सिलेबस समान होता है, बस लेवल का फर्क होता है, इसका ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे चलते हैं, मैथ्स की बात कर लेते हैं। सो एक बात और मैं कह दूं रीजनिंग के बारे में। रीजनिंग में अगर आप मोटा मोटी तौर पर डिफ्रेंशिएट करना चाहेंगे तो तीन पार्ट हैं रीजनिंग के। एक को कहते हैं हम लोग मिसलेनियस, जो आपको यहाँ नजर आता है, एक है सिटिंग अरेंजमेंट एंड पजल्स, और एक है मेंस का प्योर सिलेबस। तो मोटा मोटी आप तीन पार्ट पे बांट कर सकते हैं। जैसे एक मशीन DS हो गया, मशीन इनपुट हो गया, आपका लॉजिकल हो गया, एक ये पार्ट हो गया, एक आपका ये आपका मिसलेनियस सेगमेंट हो गया और एक सिटिंग पजल हो गया। इस तीन टुकड़ों में आप तोड़ सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से हम मैथमेटिक्स की बात करते हैं, that means quants की बात करते हैं। क्वांट्स के पार्ट में हम पूरे क्वांट्स को तीन टुकड़ों में बांट सकते हैं। चाहे आप किसी भी बैंक या इंश्योरेंस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, your approach should be like this. आपका क्वांट्स है तो उसका तीन सेगमेंट आपको नजर आएगा। स्पीड मैथ जिसको कहते हैं हम लोग, एक होता है अर्थमेटिक और एक होता है DI and data analysis. ये तीन पार्ट में से सबसे मजबूती से आपको इनिशियल जो आपको प्रीलिम्स एग्जामिनेशन हुआ करता है वहां पे इसको आपको इंपॉर्टेंस आप देखता करते हैं, एग्जामिनर्स आपको प्रीलिम्स परीक्षाओं में इसको सबसे अधिक इंपॉर्टेंस दिया करते हैं। इसके बाद आपके पास ये दोनों पार्ट से भी सवाल आते हैं प्रीलिम्स में, लेकिन सवाल का जो लेवल होता है, मतलब आपका सबसे मजबूत आपका जो पार्ट होना चाहिए स्पीड मैथ्स। आप पूछेंगे सर स्पीड मैथ्स क्या होता है? स्पीड मैथ्स को हमने यहाँ पर प्रॉपरली रख रखा है। Simplification, approximation, series and quadratic equation. Series का मतलब है यहाँ पर जो आप नंबर सीरीज देखते हैं या फिर आप उसमें से मिसिंग सीरीज, रॉन्ग सीरीज, वो आपकी उसको हम कहते हैं सीरीज यहाँ पे। That means कि आप नंबर सीरीज की बात कर रहे हैं इस जगह पे, नंबर सीरीज प्रॉपरली। तो ये पार्ट आपका जो है ना, इनिशियली कोई भी स्टूडेंट अगर प्रिपरेशन करने आ रहा है और वो जानना चाहता है कि सर मैथ्स की तैयारी हम कैसे करें, तो मेरा प्रॉपर सजेशन होगा कि स्टूडेंट्स आप सभी को सबसे पहले इस पार्ट पे बहुत मजबूत होना चाहिए। मतलब इधर के बारे में आप देखिए ही मत कि कितना बड़ा सिलेबस है, क्या क्या सिलेबस में इस साइड में है। अर्थमेटिक का ये पूरा पूरा पार्ट आपको नजर आ रहा होगा, यहाँ ये अर्थमेटिक है, ये भी आपका अर्थमेटिक का पार्ट है। तो ये पूरे अर्थमेटिक का सिलेबस बहुत बड़ा दिख रहा होगा, लेकिन ऐसा भी नहीं कि आपको हर जगह बहुत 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 उम्दा होना पड़ेगा, तो जरूरी नहीं है। आप चाहें तो स्मार्ट अप्रोच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब ये कि सबसे पहले आप इस सेगमेंट को अगर मजबूत कर लेते हैं तो आपके स्पीड मैथ्स, जिसका इंपॉर्टेंस हर एक प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में है, चाहे वो क्लर्क हो या पीओ, तो उस पार्ट में से आपके 10 से 15 नंबर, कई बार 20 नंबर भी आपको मिल जाया करते हैं सिर्फ इस पार्ट से। तो मतलब 10-15 नंबर इनिशियली आपके पास स्ट्रॉन्ग वे में आप अगर मजबूती से आप अगर दावेदारी कर सकते हैं तो आपको आने वाले और भी सिलेबस पे थोड़े से आप स्मार्टली मूव कर सकते हैं। हम इसके बाद बात करते हैं, सबसे पहला कदम आपका होना चाहिए यहाँ पर। आपको इसके लिए 1 महीने लग जाए, 2 महीने लग जाए, इसको छोड़ के आप अर्थमेटिक या डीआई के वाले पार्ट में मत जाइएगा। ये एक सिंपल सजेशन होगा आप सभी के लिए। अगर आपका ये पार्ट मजबूत हो चुका है, आप यहाँ पे जंप करें। और ऑफकोर्स इस पार्ट में डीआई पे जाने से पहले आपको हमेशा अर्थमेटिक पढ़ना चाहिए, बिना अर्थमेटिक के आप डीआई वाले पार्ट में मत जाइए। आपका ये प्रीलिम्स के पार्ट की बात, मैंने इनिशियली बात कर रहा हूँ कैसे चलना है आपको। इनिशियली आपको यहाँ पर रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर से शुरुआत करनी चाहिए।
उसके बाद आपके पास एक परसेंटेज चैप्टर है, और पूरा पूरा अर्थमेटिक का जो पार्ट है ना वो इसी दो चैप्टर पे डिपेंडेंट है। मतलब अगला जो सजेशन होगा आप सभी के लिए वो ये है कि आपका जैसे ही स्पीड मैथ्स खत्म होता है, आप पूरे अर्थमेटिक में से जो आपको बहुत बड़ा लिस्ट दिख रहा होगा, यहाँ पर 15 चैप्टर कहने को यहाँ पर दिख रहा होगा, लेकिन वो 15 चैप्टर बहुत नाम मात्र हो जाएंगे तब जब आप इन दो चैप्टर से बहुत मजबूत होंगे। अगर आपको इस दो चैप्टर को कंट्रोल में लाने के लिए एक महीने का भी वक्त खर्च करना पड़ रहा है, अगर आप चौड़े में पढ़ना चाह रहे हैं तो ऑफकोर्स मैं कहूँगा इन दो चैप्टर को ज़बरदस्त ग्रिप में लीजिए, अपने कमांड में लीजिए। उसके बाद आप पाएंगे कि जब परसेंटेज और रेशियो क्लियर है आपका तो प्रॉफिट लॉस सीआई आराम से हो जा रहा है। अगर रेशियो प्रोपोर्शन बढ़िया है तो एजेस अपने आप अच्छे से हो जा रहे हैं, आपका एलिगेशन मिक्सचर होता चला जा रहा है, आपका टाइम एंड वर्क भी अच्छे से हो रहा है। तो मतलब dependency of all these chapter depends upon these two chapters. तो आपका अप्रोच जो होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि अर्थमेटिक के इन तमाम चैप्टर्स में से एटलीस्ट 50% सिलेबस आपका बहुत तगड़ा होना चाहिए, जो खासतौर पर इधर लिस्टेड आपको दिख रहा होगा, इस साइड में दिख रहा है, और साथ में एक और ये चैप्टर इधर आगे बढ़ने से पहले की बात कर रहा हूँ मैं। ये नहीं कि हम सारे के सारे सिलेबस को पूरा कैरी खत्म करके ही हम डीआई पे जाएंगे। आप इनमें से कुछ चैप्टर्स को खत्म करके भी आप डीआई पे जंप कर सकते हैं। खासतौर पे ये दो चैप्टर कंप्लीट कीजिए, उसके बाद इन सभी चैप्टर को यहाँ तक कंप्लीट करके आप डीआई पे जंप कर सकते हैं, because तब तक आप डीआई में जो भी डीआई में कॉन्सेप्ट यूज़ होते हैं ना, अमूमन इन चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट यूज़ किए जाते हैं। आप डीआई के लिए भी तैयार होंगे। डीआई की जो डिफ्रेंसिएशन है वो इस तरीके से है, जो डेटा इंटरप्रिटेशन चैप्टर है इसको कंप्लीट करने के बाद इस तरीके से यहाँ जंप करेंगे आप, और यहाँ पे आपके पास bar graph, line graph, pie graph, pie chart, इस तरह से different different type of tables आपको नजर आएंगे। वहाँ पर टेबल ग्राफ, ये सारे के सारे आपको यहाँ पर नजर आएंगे। डीआई के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट में आपको सवाल पूछे जाएंगे। और अगर मेंस की बात करें, अगर प्रीलिम्स में देखा जाए तो इसका हमारे पास रेशियो देखा जाए तो मैं कहूँगा कि ये जो पार्ट आपका होता है स्पीड मैथ्स वाला, इसका जो ये यहाँ से नॉर्मली 10 क्वेश्चन के आसपास मिलते हैं। आपका जो स्पीड मैथ्स है, मान लो 35 सवाल है तब की बात कर रहा हूँ, यहाँ से आपको यहाँ पे भी स्पीड मैथ्स जो दिख जाता है, इससे आपको कई बार 10 सवाल, कई बार 15 सवाल दिख जाया करते हैं, और रेस्ट ऑफ the part यहाँ मिल जाता है। अगर 10 सवाल 10 सवाल यहाँ पे है तो ऑफकोर्स आपको यहाँ 15 क्वेश्चन तो मिल ही जाते हैं, सॉरी 15 क्वेश्चन आपको यहाँ मिल जाया करेंगे, 10 क्वेश्चन यहाँ पे, 15 और 10 25 हो गया, बाकी 2 डीआई यहाँ पर देखने को मिल जाया करता है। ये आपका प्रीलिम्स का अप्रोच हुआ करता है। और अगर मेंस की बात करेंगे तो हमारे नॉर्मली पीओ के जो मेंस होते हैं उसमें डीआई का ही वर्चस्व होता है। आप सिलेबस को अगर ऑब्जर्व करेंगे एसबीआई पीओ और आईबीपीएस पीओ का, तो वहाँ पर डीआई डीआई ही लिखा रहेगा। बिल्कुल सिलेबस में सिर्फ ये दो वर्ड लिखे रहेंगे, data interpretation and data analysis. मतलब यहाँ तक डायरेक्टली आप पहुंच ही नहीं सकते, मतलब आप अगर यहाँ से चलना शुरू करेंगे और इस अप्रोच को कैरी करेंगे तभी आप यहाँ पहुंच सकते हैं। तो पूरे सिलेबस को हमेशा ध्यान में रखा कीजिए, हवा में या कोई शॉर्टकट इस्तेमाल मत कीजिएगा, किसी शॉर्टकट से आपका कुछ नहीं होने वाला है। तो ये आपका क्वांट्स का सिलेबस है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग इंग्लिश लैंग्वेज की। इंग्लिश आप नॉर्मली देखेंगे तो इंग्लिश से एक बहुत बड़ा तबका है, एक बड़ा क्राउड है, जो कि एक बड़ा वर्ग है जो कि इंग्लिश को लेकर परेशान रहता है। सर इंग्लिश का सिलेबस या फिर इंग्लिश कैसे कंप्लीट करें। कहने को लिस्टिंग अगर देखी जाए इंग्लिश सिलेबस की तो आपकी इस तरीके से है कि क्या क्या टॉपिक वाइज अगर ऑब्जर्व करें तो यहाँ पर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है जो सबसे हैवी एरिया कवर करता है आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों जगह पे। क्लोज टेस्ट आपका नजर आ रहा है, पैराजम्बल्स है, मिसलेनियस है, फिल इन the blanks है, मल्टीपल मीनिंग और स्पॉटिंग एरर्स है, पैराग्राफ कंप्लीशन है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। तो ये आपके पास पूरा पूरा सिलेबस आपको नजर आता है इस टाइप के बाइफर्केटेड। लेकिन इन सबसे पहले आपकी रीडिंग एबिलिटी बहुत बेहतरीन होनी चाहिए। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन उसी का एक्चुअली में एक छाप कह सकते हैं या फिर वही चेक करने की कोशिश की जाती है। लेकिन बाकी का जो भी सिलेबस आपको दिख रहा है उसमें भी कहीं ना कहीं इंग्लिश ग्रामर से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपकी इंग्लिश रीडिंग स्किल कितनी है, बेहतरीन है। और यहाँ पर जो इंग्लिश के साथ साथ एक लैंग्वेज वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है उसका मेन वजह यही है कि बैंक एग्जामिनेशन में आपसे वो डायरेक्टली इंग्लिश नहीं बोलते, वो इंग्लिश नहीं इंग्लिश लैंग्वेज बोला करते हैं। मतलब वहाँ पर इंग्लिश में रीडिंग स्किल आपकी कितनी बेहतरीन है वही चेक करना चाहते हैं। तो आप रीडिंग एबिलिटी पर थोड़ा ध्यान दीजिए, आप सभी लोग रीडिंग एबिलिटी पे आप ध्यान दीजिए थोड़ा सा कि आपकी रीडिंग एबिलिटी कितनी बेहतरीन है। और इस रीडिंग एबिलिटी को डेवलप करने के लिए मैं चाहूँगा कि आप शुरुआत से, अगर आप बैंक एग्जाम की प्रिपरेशन का करना शुरू कर रहे हैं, जरूरी नहीं कि आप न्यूज़पेपर पढ़ना ही शुरू कर दीजिए, because एक बड़ा सूडो कॉन्सेप्ट होता है स्टूडेंट्स के माइंड में कि फलाना सर ने या फलाना ने कहा है कि आप अखबार पढ़ लीजिए, द हिंदू पढ़िए, फलाना पढ़िए, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ लीजिए। सिर्फ इन अखबारों को पढ़ने से शुरुआत में हो सकता है परेशानी हो जाए। और ऐसे बहुत सारे एस्पिरेंट हमारे इस वनडे एग्जाम्स या बैंक एग्जाम्स की प्रिपरेशन में शामिल होते हैं जो कि शायद वो हिंदी मीडियम से या किसी और मीडियम से हों, मतलब इंग्लिश में उनकी पकड़ थोड़ी तंग होती है, मतलब मजबूत नहीं होती है। उन सभी से रिक्वेस्ट होगा प्लीज़ इनिशियल फेज में आप स्टोरी बुक पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है, no need to go for the newspaper. आप सिंपली आप क्या करें, स्टोरी बुक पढ़ें, आप कोई सिंपल सा नॉवेल पढ़ें इंडियन राइटर का, नॉर्मल कहानी किताबें हो गई, कुछ भी इस तरह का अंग्रेजी का, या कोई मैगजीन उठा लीजिए जहां पर छोटे छोटे आर्टिकल दिए गए हों। आप इन चीज़ों को कर सकते हैं शुरुआती दौर में। ये मेरा कहना है कि आप अगर रीडिंग स्किल डेवलप करना चाहते हो शुरुआत से, तो ऑफकोर्स आप इस पे काम करना शुरू कीजिए और साथ में वोकैब वगैरह पे भी काम करना शुरू करना चाहिए, वो साथ में इसके साथ भी हो जाएगा। अदरवाइज कुछ सेशंस आप जरूर देखें जहाँ पे वोकैब को इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है, उसके बारे में ज़्यादा एक्सक्लूसिव चर्चा हो रही है। उसके बाद आप जब ये आपका पार्ट मजबूत रहेगा तो आप ऑफकोर्स यहाँ पे बहुत बेहतरीन काम करेंगे, और यहाँ पे बेहतरीन काम है तो ऑफकोर्स हर जगह उसका इंपैक्ट नजर आएगा। ग्रामेटिकल नॉलेज तो ग्रैब करना इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन सिर्फ ग्रामेटिकल नॉलेज इंपॉर्टेंट नहीं है कि ग्रामेटिकल नॉलेज आपके पास है। सिलेबस आपके सामने है, लेकिन जो अप्रोच चलने का होगा मेरे हिसाब से वो यहाँ से चलना चाहिए आप सभी को, उसके बाद इसका इंपैक्ट यहाँ नजर आएगा। तो रीडिंग आपका ऐसा होना चाहिए कि हर दिन आधे एक घंटे आप रीडिंग कर रहे हो, मतलब ऐसा नहीं कि आपका वो सिर्फ क्लास कर रहे हैं, ग्रामर का क्लास कर रहे हैं, ग्रामर का क्लास कर रहे हैं। और सबसे अधिक बच्चे परेशान इसी बात पे होते हैं, वो सिर्फ ग्रामर ही क्लास कर रहे होते हैं, ग्रामर ही क्लास कर रहे होते हैं, और एग्जामिनेशन में उनसे सवाल पल्ले नहीं पड़ता। रीज़न यही है कि रीडिंग स्किल समझ ही नहीं पा रहे हैं सवाल एक्चुअली पूछना क्या चाह रहा है। कई बार आपको ग्रामर का नॉलेज नहीं भी अगर वहाँ पर है तो आप उसके रीडिंग सेंस से, उस स्किल से आप वहाँ पर मार्क्स ग्रैब कर लेते हैं। और ये बहुत ईजिली ऐसा बहुत बहुत ज़्यादातर टाइम होता है, खासतौर पर जब इंग्लिश लैंग्वेज आपका सब्जेक्ट हो तो, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Okay, so this was the syllabus of English. Let's talk about the most important general awareness, जिसको स्टूडेंट शुरुआत से कैरी नहीं कर पाता है। लेकिन मेरा सभी को सजेशन होगा आप सभी को, प्लीज़ इंग्लिश के बाद, मतलब मैं कहूँगा कि जो जनरल अवेयरनेस है वो ऐसा सिलेबस जिसको आप बहुत गंभीरता से नहीं लेते हैं, जबकि शुरुआती दौर से ही अगर आप इस जनरल अवेयरनेस को गंभीरता से लेंगे, that means कि आपके ये डेली रूटीन में होगी अगर, तो फिर आपको ऑफकोर्स कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। क्योंकि इसमें जो एक करंट अफेयर्स वाला काम है ना, ये बहुत बड़ा फाइल हो जाता है, मतलब ये बहुत बड़ा ह्यूज एक ह्यूज ड्यूरेशन, एक लंबा ड्यूरेशन का सवाल पूछा जाता है करंट अफेयर्स में। ऐसा नहीं कि सिर्फ 1-2 महीने का पढ़ लिया आ गया, आपको 6-8 महीने का करंट अफेयर्स तैयार रखना पड़ेगा और वो आदत में लाने में ही 1-2 महीने खर्च हो जाते हैं। That means कि अगर आपके एग्जामिनेशन कभी मान लो कि मेंस का एग्जामिनेशन अमूमन हम वर्ष के लास्ट में देखा करते हैं, मतलब सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, तो बच्चे को ना जनवरी के महीने से ही करंट अफेयर्स पे ध्यान देना चाहिए। मतलब ये बातें मैं साफ साफ तौर से उन बच्चों को कह रहा हूँ जो 2023 के बैंकिंग एग्जामिनेशन में शामिल होना चाह रहे हैं, क्योंकि अगर वो शुरुआती दौर में अगर जनवरी के महीने से करंट अफेयर्स से तालमेल बैठाना शुरू करेंगे तो 2-3 महीने में, 2 महीने में, लगभग 1-2 महीने में उनको मालूम चल जाएगा कि अच्छा ठीक है, मुझे क्या पढ़ना है और क्या स्किप करना है। इन सारे बातों से खुद का नोट्स जरूर बनाएं, चाहे आप कितने भी मेधावी हों, कितने भी ज़बरदस्त स्टूडेंट हों, आप खुद का नोट्स जरूर तैयार करें करंट अफेयर्स का। हर दिन हो सकता है कि 50 न्यूज़ आपने पढ़े, लेकिन उसमें से 5-10 न्यूज़ ऐसे हो सकते हैं जो बहुत ही आप रिलेटेबल हो आपके सिलेबस से, आपके एग्जामिनेशन में उस तरह का सवाल पूछा जाता हो, तो एटलीस्ट उस 5-10 न्यूज़ को आप हर डेट के हिसाब से अपने नोटबुक में लिखा करें, ताकि आपका जब रिवीजन होगा तो बहुत ईजिली हो सकता है वो। No doubt I do know that कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन आपको कैप्सूल बना के देती है लास्ट में, या फिर और भी तरीके बहुत जगह पे आपको मिल जाया करते हैं bundle of PDFs and about the current affairs, but जो काम आपका हैंड रिटन नोट्स करेगा वो कभी नहीं करेगा कुछ और। तो आप सभी के रिक्वेस्ट है कि ये आपकी जो पार्ट है, जैसे कि करंट अफेयर्स या बैंकिंग अवेयरनेस है, इसका आपके पास खुद से एक बार इसको तो एक बार ही पढ़ना पड़ेगा। एक बार कॉन्सेप्चुअल नॉलेज आपने जैसे रीजनिंग मैथ्स का लेते हो वैसे यहाँ पर आपको एक बार बैंकिंग अवेयरनेस का नॉलेज ले लिया आपने, उसका नोट्स तैयार कर लिया आपने, फिर आगे बढ़ गए। उसका ये आपका रेगुलर होना चाहिए, ये आपने एक बार पढ़ लिया। फाइनेंशियल अवेयरनेस ऑफकोर्स, ये करंट बैंकिंग अवेयरनेस, ये इससे जोड़ के आप यहाँ पढ़ सकते हैं। स्टैटिक जीके का भी नोट्स आप एक बार में तैयार कर सकते हो। This two things are somewhere similar and this two things are somewhere similar, तो आप इसको इस तरीके से पढ़ सकते हैं। लेकिन इस ध्यान रखिएगा कि ये वाला चीज़ जो होता है ना, ये वाला पार्ट, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं आपके बीच के स्टूडेंट्स का ही, जो कि शुरुआती दौर में मतलब मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश में पूरे मतलब भिड़े रह गए, और जब प्रीलिम्स क्वालिफाई हो गया, जो कि उनको कई बार हो लगता है कि मेरा प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं होगा, और प्रीलिम्स क्वालिफाई होने के बाद वो आते हैं कि सर अब क्या करें, 15 दिन बाद मेंस है। उस वक्त में सिर्फ एक औपचारिकता रह जाती है कि वो जाके एग्जामिनेशन देंगे मेंस का, because ऐसा नहीं है कि आप जीए के बगैर कुछ कर सकते हैं। तो जीए एक बहुत अच्छा प्रोडक्टिव सेगमेंट है जहाँ पे अगर आप बढ़िया से पढ़ते हैं तो बहुत आराम से नंबर निकालते हैं, because कुछ भी वहाँ जाके सॉल्व नहीं करना होता है आपको, आपको डायरेक्टली वहाँ जाके सिर्फ देखना होता है इसका आंसर क्या है, क्लिक करना है, उसका मार्क क्या है, जो भी आंसर मार्क करते चले जाना है। तो ये दो सब्जेक्ट ऐसे हैं, इंग्लिश और जीए, जहाँ पे आपको सॉल्व नहीं करना होता है। यहाँ पे प्रैक्टिस आप कम ड्यूरेशन में प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे कि मैथ्स और रीजनिंग में क्या है, आपके पास आपको हर एक पार्ट पे आपको एक्सेल करना होगा इस लेवल पे कि आप वहाँ जाके एक नया सवाल आपको दिखाई देगा, ऑफकोर्स उसको आप सॉल्व कर पाएँ। बात समझ में आ रही है? डेटा वहाँ पे अलग होगा, सब कुछ वहाँ, तो आपको खुद से सॉल्व करके आंसर निकाल के रफ शीट में और फिर आपको मार्क करना है। ये दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जहाँ बच्चे लिटरली बहुत ध्यान नहीं देते, जबकि आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना चाहिए दोनों सब्जेक्ट पे, ताकि आप बहुत आराम से मार्क्स निकाल सकें यहाँ से।
ठीक है ना। <clears throat> एक बच्चे का डाउट आ रहा है कि सर कौन सा न्यूज़पेपर बेटर होगा। देखो न्यूज़पेपर मैं अभी यहाँ पे मैंने खुद ही मेंशन कर दिया, न्यूज़पेपर पे बहुत ज़्यादा कंसर्न शुरुआत में रखना। जिनका इंग्लिश अच्छा है वो मैं उनको मैं बता सकता हूँ भाई द हिंदू पढ़ लीजिए, आप इंडियन एक्सप्रेस पढ़ लीजिए, ये दोनों ही न्यूज़पेपर बहुत अच्छे हैं। If your English is good, current affairs के लिए न्यूज़पेपर पढ़ना I don't think ये बहुत फीजिबल है। अगर हाँ आपका प्रिपरेशन का लेवल इस लेवल पे है कि आप थोड़ा सा 1-2 घंटे निकाल सकते हैं, एक आध घंटे निकाल सकते हैं न्यूज़पेपर के लिए, फिर निकालिए। प्रायोरिटी नहीं होना चाहिए बच्चे के लिए। करंट अफेयर्स यूपीएससी का एग्जाम नहीं दे रहे हैं आपके करंट अफेयर्स के लिए आपको पूरा अखबार पढ़ना पड़ेगा, आपको उतना डीप में जाने की आवश्यकता नहीं है। यही तो दिक्कत है ना कि कई बार मार्केट में ऐसे स्यूडो कॉन्सेप्ट फैला दिए जाते हैं कि बच्चे परेशान रहते हैं उससे। पूरा अखबार पढ़ना नहीं पढ़ना अखबार या पूरा, ठीक है ना। So these are the four subjects and you need to go through all these four subjects in this the way I have discussed here in this session. Now I'll talk about the strategy of the newcomers. क्या होना चाहिए स्ट्रेटजी न्यू कॉमर का। एक और चीज़ यहाँ पर दिखा हुआ है, जैसे कि ये पार्ट आपको मुझे लगता है कि RBI Grade B के फेज 2 का है। हाँ, RBI Grade B का जो हम एग्जामिनेशन की जब जिक्र कर रहे थे, आगे बढ़ने से पहले एक और बात बता ही देते हैं आपको, उसमें जो हमने अभी चारों सब्जेक्ट का जिक्र किया ना, उसका जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन होता है RBI Grade B का, वहां पर आपको ये जो चारों सब्जेक्ट का सिलेबस दिखाया गया, यही चारों के चारों सब्जेक्ट आपके RBI Grade B का फेज 1 एग्जामिनेशन हुआ करता है। नॉर्मली हमारे बाकी जितने बैंक और इंश्योरेंस के एग्जामिनेशन है, पीओ या फिर क्लर्क किसी भी लेवल पे, उसमें सिर्फ 3 सब्जेक्ट प्रीलिम्स में होते हैं, ये हमारा सिर्फ मेंस में होता है। जबकि आप इससे रिलेट कर सकते हैं कि IBPS PO या फिर SBI PO या RRB PO का जो एग्जामिनेशन होता है, उसके मेंस का जो एग्जाम होता है, या बाकी के जितने भी बैंक के मेंस एग्जाम होते हैं, उससे आप RBI Grade B के फेज़ 1 को रिलेट कर सकते हैं। अब रह गई बात आपके फेज़ 2 के। फेज़ 2 का सिलेबस कुछ ऐसा होता है आपका, इकोनॉमिक एंड सोशल इशूज़ का एक आपको सिलेबस रहेगा, उसके बाद आपके पास यहाँ पे फाइनेंस का एक सिलेबस रहेगा, मैनेजमेंट का एक सिलेबस रहेगा। 3 सेगमेंट आपको रहेगा RBI Grade B के फेज़ 2 का सिलेबस। इसके बाद हम लोग चलते हैं डायरेक्टली स्ट्रेटजी वाली बात में हम क्या कहें, हमको लगभग आपको चीज़ें बता चुके हैं कि स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, रीजनिंग के लिए कैसे करना है। हमेशा पहले मिसलेनियस सेगमेंट और सिटिंग इवेंट जो प्रीलिम्स फाउंडेशन वाला पार्ट है उसको बहुत मजबूत कर लीजिए। मैथ्स में आपको स्पीड मैथ्स में जब तक पकड़ना बने आपकी अर्थमेटिक पे जंप मत कीजिए आप, स्पीड मैथ्स बहुत बेहतरीन आपको सपोर्ट किया करता है। आपके जो उसके अगर आपने स्पीड मैथ्स कर लिया फिर अर्थमेटिक पे जंप कीजिए, उसमें रेशियो और आपका जो परसेंटेज या फिर जो अर्थमेटिक का इस वाला ये वाला जो पार्ट है ये आपको ख़त्म कर लीजिए। उसके जस्ट बाद आप जाइए फिर DI पे। इंग्लिश वाले पार्ट में आपको सबसे पहले अगर आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी नहीं है तो रीडिंग करना शुरू कर दीजिए, साथ में ग्रामेटिकल नॉलेज ग्रैब कीजिए, लेकिन रीडिंग एबिलिटी आपको डेवलप करना बहुत ज़रूरी होगा। उसके लिए अखबार ज़रूरी नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ आप पढ़ें, मैगजीन, कोई स्टोरी बुक या फिर कोई नॉवल। नॉवल बहुत हाई फाई नहीं, कोई नॉर्मल इंडियन राइटर का भी नॉवल पढ़ सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। करंट,
Power of subconscious mind.
हाँ, उसके बाद <laughs> उदिशा मैम बस मुझे बस टोकरी जल्दी ख़त्म करो सेशन, ठीक है। तो लास्टली हमारे पास होता है करंट अफेयर, जो शुरुआत से पढ़ना शुरू कर देना है, डे टू डे पढ़ना है आपको उसको। That's it, this is the strategy, that's all from my side. So strategy वाले पार्ट में और कुछ नहीं, एक लास्ट में एक चीज़ बताऊंगा आपको, कट ऑफ। अब जब ये सब कर रहे होंगे आप लोग तो कट ऑफ के पार्ट में आपको दो चीज़ ध्यान रखना है। अगर एक पीओ एग्जाम होता है, एक क्लर्क एग्जाम हुआ करता है, ठीक है ना, ठीक है। पीओ एग्जाम क्लर्क, दो वेराइटी हमारे बैंक एग्जामिनेशन में होता है। इसका प्रीलिम्स और मेंस दो होता है, ठीक है ना, दोनों जगह दो दो होते हैं। प्रीलिम्स में क्या करना है आपको ध्यान रखना है कि जब पीओ एग्जाम दे रहे हैं आप तो 60 प्लस टारगेट किया करें, जो जनरल टेंडेंसी होती है एग्जामिनेशन की, 60 प्लस टारगेट किया करें। क्लर्क में यहीं पे आप 75 के आसपास आप रेंज में आप टारगेट कर सकते हैं, 75 के रेंज में आप अटेम्प्ट करने का टारगेट जरूर करें। यहाँ पर यहाँ 65 लिखना भी सही हो सकता है, मैंने 65 प्लस 60 प्लस लिख दिया, that means कि it should be like 65 के अराउंड कम से कम यहाँ पे रखिएगा आप। मैं 65 लिख देता हूँ यहाँ पे, 65 के रेंज में आप रखिएगा, 60 थोड़ा नेक टू नेक हो जाता है। 65 प्लस यहाँ पे रखें, यहाँ 75 प्लस रखेंगे तो you will be in the safe area. अगर हम पीओ एग्जाम्स के मतलब पीओ एग्जाम्स के मेंस की बात करें, यहाँ पे 200 नंबर में से अगर हम डिस्क्रिप्टिव को हटा के बात करें, 200 नंबर में से अगर आप 100 के इर्द गिर्द हैं तो आपको घर से उठा के ले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। क्लर्क में वैसे ही आपके पास 120 आउट ऑफ 200 लेके आ रहे हैं आप, तो बहुत बेहतरीन है। सब कुछ बता दिया मैंने इस सेशन में आपको कैसे क्या करना है, ठीक है। <clears throat> बैंक महापैक और बैंक महापैक प्लस में क्या डिफरेंस है, प्रोफेसर सुनील मीना ये सवाल पूछ रहे हैं। देखो दोनों में डिफरेंस ये सिंपल सा है कि बैंक महापैक आपके जितने भी नॉर्मल, जैसे मैंने बताया ना कि 6 जो मेजर एग्जामिनेशन है, जैसे उसमें RBI Grade B या फिर सेबी नाबार्ड इंक्लूडेड नहीं रहेगा। किसमें? बैंक महापैक में। बैंक महापैक प्लस में आपके रेगुलेटरी बॉडी जितने भी होते हैं, RBI Grade B या फिर सेबी, नाबार्ड, इस तरह के तमाम एग्जाम्स के भी बैचेज आपको बैंक महापैक प्लस में मिल जाया करते हैं, ठीक है। I hope you got the idea. So session को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और आज जन्माष्टमी है तो आप सभी को जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर एक बेहतरीन ऑफर दिया जा रहा है ये कि भैया आप अगर बैंक महापैक या बैंक महापैक प्लस या अड्डा का महापैक कुछ भी एनरोल करना चाहते हैं तो आप उस पर डबल वैलिडिटी का लाभ उठा सकते हैं। मतलब 6 मंथ के एनरोलमेंट पे आपको 1 ईयर का लाभ मिल जाया करता है और 1 ईयर के एनरोलमेंट पे आपको 2 ईयर का लाभ मिल जाया करता है। इसके लिए आप रेफरल कोड इस्तेमाल कर सकते हैं Y188, जिसके इस्तेमाल से आपको डबल वैलिडिटी और मैक्सिमम डिस्काउंट दोनों मिल जाया करता है। Signing off with all these words, thank you so much. These are the amazing book which you can refer for the preparation. While I'll just tell you something more here about this IBPS PO batch which started on 12th of August this year, that means this month of course. I think ऐसे 8 दिन पहले, एक हफ्ते पहले मैंने स्टार्ट किया इस बैच को। जो बच्चे IBPS PO की प्रिपरेशन कर रहे हैं उस बैच में पढ़ सकते हैं। इस बैच को भी आप बैंक महापैक के अंदर और बैंक महापैक प्लस के अंदर देख सकते हैं। So that's all, signing off, thank you so much, bye bye, take care, study well, blessings and keep learning, bye bye.